Hello everyone, welcome to my channel. आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको jewar एयरपोर्ट की कंप्लीट इंफॉर्मेशन देने वाला हूं। So let's start the video.
Noida International Airport Uttar Pradesh के गौतम बुद्ध नगर जिले के जेवर कस्बे के नज़दीक बनाया जा रहा है। इसका शिलान्यास माननीय मोदी जी ने 25 नवंबर 2021 को किया था। यह एक ग्रीनफील्ड एयरपोर्ट है जिसे पीपीपी मॉडल पर बनाया जा रहा है। इस एयरपोर्ट को बनाने के लिए स्विस एयरपोर्ट निर्माण company Zurich airport international AG के साथ 40 वर्ष का एक एग्रीमेंट साइन हुआ है। अर्थात Zurich airport international company Noida airport को बनाएगी तथा 40 वर्षों तक इसका संचालन करेगी तथा आमदनी का एक हिस्सा वह Uttar Pradesh government, Noida authority, greater Noida authority और ईडा को निम्न प्रकार देगी। यह एयरपोर्ट कुल चार चरणों में बनाया जाएगा और पूरा होने पर यह एशिया का सबसे बड़ा और विश्व का चौथे नंबर का एयरपोर्ट होगा। इस एयरपोर्ट के निर्माण में लगभग तीस हजार करोड़ रुपए का खर्च आएगा। इसके पहले चरण को 36 महीने में बनाने का लक्ष्य रखा गया है, जो 2024 में ऑपरेशनल हो जाएगा। इसमें दो रनवे बनाए जाएंगे। इसके पहले चरण में दस हजार करोड़ रुपए की लागत आएगी। इसे 1300 हेक्टेयर भूमि पर बनाया जाएगा। इसमें प्रति वर्ष 1.2 करोड़ यात्री सफर कर सकेंगे। इस एयरपोर्ट के चार चरणों में इसमें कुल छः रनवे बनाए जाएंगे। इसके निर्माण में 30 वर्षों का समय लगेगा, यानी 2050 तक यह पूरा बनके तैयार होगा। रनवे को आवश्यकता के अनुसार बढ़ाकर आठ भी किया जा सकता है। यह भविष्य की ज़रूरत पर निर्भर होगा। इस एयरपोर्ट का काम पूरा होने पर इसमें प्रति वर्ष सात करोड़ यात्री सफ़र कर सकेंगे। Noida International Airport के बनने से उत्तर प्रदेश सरकार को पैंतीस हज़ार करोड़ के निवेश की उम्मीद है, जो इसके आसपास के क्षेत्र में औद्योगिक गतिविधियों में होगा। इस एयरपोर्ट के बनने से पाँच लाख युवाओं को रोजगार मिलने की भी संभावना है। नोएडा एयरपोर्ट भारत का पहला net zero carbon emission airport होगा, अर्थात इसमें ग्रीन एनर्जी का उपयोग होगा व प्रदूषण नहीं होगा। यह भारत का पहला एयरपोर्ट होगा जिसे एक integrated multi modal cargo hub के कॉन्सेप्ट पर बनाया जा रहा है। यह केवल यात्रियों के लिए नहीं बल्कि लॉजिस्टिक के लिए भी गेटवे साबित होगा। यह दिल्ली एनसीआर का दूसरा इंटरनेशनल एयरपोर्ट होगा तथा आईजीआई एयरपोर्ट के भार को भी काफ़ी हद तक कम कर देगा। इसके बनने के साथ ही उत्तर प्रदेश देश का पहला राज्य होगा जिसमें पांच इंटरनेशनल एयरपोर्ट होंगे।
Noida International Airport बनने से एक समस्या का और समाधान हो जाएगा। अभी तक हमारे जहाज़ों को मेंटेनेंस के लिए विदेश जाना पड़ता है, परंतु नोएडा एयरपोर्ट में एक M R O maintenance repair and overhauling centre बनाया जाएगा, जो हमारे देश के जहाज़ों का मेंटेनेंस, रिपेयर या ओवरहॉलिंग करेगा। बल्कि दूसरे देश से जहाज़ भी एम आर ओ के लिए यहाँ आएंगे, जिससे हमारी विदेशी मुद्रा भंडार में भी कुछ वृद्धि होगी। इसकी डेडिकेटेड कार्गो टर्मिनल की कैपेसिटी 20 लाख मैट्रिक टन होगी, जिसे बढ़ाकर 80 लाख मैट्रिक टन किया जाएगा। यह एयरपोर्ट बहुत ही अच्छी प्राइम लोकेशन पे बनाया जा रहा है। मथुरा, वृंदावन, आगरा आने वाले विदेशी यात्री जो अभी आईजीआई पर उतरते हैं, उनके लिए भी यह बहुत ही सुविधाजनक होगा, क्योंकि यह आगरा व मथुरा के नज़दीक है, अतः वह यहीं से उतरकर आगरा, मथुरा, वृंदावन जा सकेंगे। नोएडा एयरपोर्ट को सभी प्रकार की कनेक्टिविटी से जोड़ा जाएगा। यह आसपास के सभी हाईवे से जुड़ेगा और इसको हाई स्पीड मेट्रो से भी कनेक्ट किया जाएगा तथा इस एयरपोर्ट को Delhi Banaras high speed train से भी जोड़ा जाएगा। कार्गो सर्विस के लिए इसे डब्ल्यू डी एफ सी से भी जोड़ा जाएगा, जिससे सामान आने जाने में आसानी होगी। Noida International Airport का प्रस्ताव 2001 में उत्तर प्रदेश के तत्कालीन मुख्यमंत्री श्रीमान राजनाथ सिंह द्वारा लाया गया था। इसे 5000 करोड़ की लागत में 2007 से 2008 तक बनकर तैयार होना था, परंतु राज्य व केंद्र में दोनों जगह सरकारें बदल गई, इस कारण इस पर कोई कार्य नहीं हो सका। यूपीए सरकार ने इसे होल्ड पर रख दिया, क्योंकि नियम अनुसार दो ग्रीनफील्ड इंटरनेशनल एयरपोर्ट के बीच कम से कम 150 किलोमीटर का डिस्टेंस होना चाहिए, परंतु नोएडा एयरपोर्ट और आईजीआई के मध्य सिर्फ 72 किलोमीटर का डिस्टेंस है। इस पर आईजीआई एयरपोर्ट की संचालन कंपनी जीएमआर को आपत्ति थी। उसका कहना था कि नोएडा एयरपोर्ट के बन जाने पर उसे वित्तीय नुकसान होगा। 2007 से 2012 के मध्य मायावती जी की सरकार में भी इस प्रोजेक्ट पे कोई कार्य नहीं हुआ। 2012 में अखिलेश यादव जी की सरकार आई और उन्होंने इसे टुंडला के पास हिरन गांव में बनाने का प्रस्तावित किया, परंतु टुंडला के पास ही आर्मी का कंटेनमेंट एरिया है, अतः रक्षा मंत्रालय ने इस पर आपत्ति जताई। फिर 2014 में आगरा के पास एतमादपुर गांव के पास ज़मीन आवंटित की गई। 2014 में केंद्र में बीजेपी की सरकार आ गई तथा वे फिर इस प्रोजेक्ट को जेवर ले आए तथा जीएमआर को मनाया कि यदि वह एयरपोर्ट निर्माण में बिड डालती है तो उसे 10 परसेंट की रियायत दी जाएगी।
परंतु बिड खुलने पर एयरपोर्ट निर्माण का कॉन्ट्रैक्ट जूरिक इंटरनेशनल कंपनी को दिया गया। यहाँ एक बात और जाननी चाहिए कि 2014 से 2017 के मध्य कोई कार्य प्रगति नहीं हुई तथा सिविल एविएशन के चीफ सेक्रेटरी ने समाजवादी सरकार को चेताया कि यदि कार्य शुरू नहीं हुआ तो इसे हिसार शिफ्ट कर दिया जाएगा। परंतु 2017 में राज्य में योगी जी की सरकार आई और इस प्रोजेक्ट पे तेज़ी से कार्य प्रारंभ हुआ। जमीन अधिग्रहण व अन्य क्रिया पूरी कर प्रथम चरण का जो कार्य है वो भी प्रारंभ हो चुका है। तथा हम सभी को मालूम है कि 25 नवंबर 2021 को हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी ने इस एयरपोर्ट का शिलान्यास कर दिया है। यह एयरपोर्ट इस पूरे क्षेत्र के लिए एक गेम चेंजर साबित होगा। उनकी प्रॉपर्टी के रेट तो बढ़ेंगे ही, साथ ही लाखों रोजगार के अवसर भी प्राप्त होंगे।
तो बस इस वीडियो करते हैं यहीं पे ख़त्म। उम्मीद है ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो करना लाइक, और अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को करना सब्सक्राइब। मैं मिलूंगा अब आपसे नेक्स्ट वीडियो में।